फ्रेंड्स, क्या आपका भी डोसा इस तरीके से पैन को ही चिपक जाता है और निकालते वक्त निकलता भी नहीं? तो आप बिल्कुल फिक्र मत करें। ये देखिए, इस तरीके से एकदम परफेक्ट crispy dosa बनाने का तरीका आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ, जिसे देखने के बाद ना आपका डोसा कभी भी बिगड़ेगा नहीं। Hello friends, welcome back to Myshaz kitchen. आज मैं आपके साथ एकदम परफेक्ट crispy dosa बनाने का तरीका शेयर करूंगी फ्रेंड्स, और इसी के साथ ना यहाँ पर मैंने सिंपल सी मूंगफली की चटनी की भी रेसिपी शेयर की है। तो आज का वीडियो एंड तक देखिए और पसंद आए तो लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। तो चलिए फ्रेंड्स, आज की मज़ेदार रेसिपी शुरू करते हैं। तो डोसा बनाने के लिए सबसे पहले हमें डोसे का बैटर बनाना होता है। तो इसके लिए देखिए मैंने यहाँ पर चार कटोरी इतने रेशन के चावल लिए हैं अच्छे से साफ़ करके। आप रेशन के चावल के जगह ना कोई भी चावल ले सकते हैं, जो चावल आप घर में रेगुलर खाने के लिए यूज़ करते हैं ना वो भी ले सकते हैं फ्रेंड्स। तो देखिए ये रेशन के जो चावल होते हैं ना थोड़े से स्टिकी होते हैं, जिससे ये idli batter या डोसा बैटर एकदम परफेक्ट बनता है फ्रेंड्स। और इसी के साथ हमें इसमें ऐड करना है एक कटोरी इतने urad dal. देखिए चार कटोरी इतने चावल हमने ले लिया तो एक कटोरी इतनी urad dal एकदम परफेक्ट रेशियो है फ्रेंड्स। कोई भी एक बर्तन सेट कर ले, अगर उसी से आप सारी चीज़ें ये लेंगे तो एकदम परफेक्ट रेशियो आपको मिल जाएगा। और बस इस urad dal और चावल को ना हमें तीन से चार पानी से अच्छे से धोना है, क्योंकि इसके ऊपर ना बहुत सारी डस्ट होती है फ्रेंड्स, तो उसे हम साफ़ अगर अच्छे से निकालेंगे तो एकदम वाइट बैटर हमें मिल जाएगा। तो देखिए मैंने इसे चावल urad dal को अच्छे से धो लिया है और थोड़ा सा पानी डाल करके ना इसे हमें भीगने के लिए रखना होता है। लेकिन इससे पहले हमें इसमें ऐड करना है वन टेबल स्पून इतना methi Dana. जी हाँ फ्रेंड्स, ये methi Dana idli batter या डोसे बैटर में बहुत ही इम्पोर्टेंट रोल निभाता है। देखिए इसे डालने से ना बैटर भी बहुत ही अच्छे से फर्मेंट होता है। तो बस अभी इसे हमें भीगने के लिए छोड़ना है पाँच से छः घंटे के लिए इस तरह से ढक करके। और देखिए पाँच घंटे के बाद ये जो चावल और दाल है ना अच्छे से भीग चुकी है फ्रेंड्स। मैंने नाखून से इसे प्रेस करके देखा तो इजीली ये दो टुकड़ों में अलग हो गई थी। तो बस अभी हमें इसे पीसना है। तो यहाँ पर हम लेंगे एक मिक्सी का जार और देखिए इसे पीसते वक्त ना हो सके तो कम पानी का इस्तेमाल करें, क्योंकि इसी मिक्सचर से भी मैं इडलियाँ भी बनाने वाली हूँ फ्रेंड्स। तो इडली के लिए हमें ये बैटर थोड़ा सा थिक चाहिए होता है, तो इसे बस थोड़ा-थोड़ा ये दाल चावल मिक्सर में डाल करके हम इसे एकदम बढ़िया सा पीस लेंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरह का मैंने इस मिक्सचर को पीस लिया है। तो सभी मिक्सचर हमें इसी तरीके से थोड़ा-थोड़ा करके पीसना है। एक साथ ज़्यादा मिक्सचर आप मिक्सी के जार में डाल करके पीसेंगे ना तो मिक्सी आपकी ख़राब हो सकती है, इसीलिए थोड़ा-थोड़ा करके ही हमें इसे पीसना होता है।
तो ये दाल चावल का मिक्सचर तो मैंने पीस लिया फ्रेंड्स, और इसमें एक चीज़ हमें ऐड करनी है जिससे हमारा डोसा, इडली, उत्तप्पा जो भी बनाएंगे वो एकदम परफेक्ट बनेगा, वो है एक बाउल इतने पके हुए चावल। देखिए ये सुबह के चावल है, जो बचे हुए चावल है उसी का मैंने इस्तेमाल किया है। एक बाउल इतने चावल मैंने लिए हैं फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं। तो यहाँ पर ना इस चावल को भी हम मिक्सी के जार में डाल करके अच्छे से पीस लेंगे, लेकिन इसे पीसते वक्त ना थोड़ा सा पानी की आवश्यकता होगी तो डाल दीजिएगा, क्योंकि ये पके हुए चावल ना पीसने में थोड़ी दिक्कत आती है। तो थोड़ा सा पानी मैंने डाल दिया है फ्रेंड्स, और इसे मैं अभी अच्छे से पीस लेती हूँ। देखिए आप एक कटोरी इतने पके हुए चावल की जगह एक कटोरी इतना भीगा हुआ पोहा या साबूदाना भी यूज़ कर सकते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर हमारा बैटर रेडी हो चुका है। इसके बाद हमें एक इम्पोर्टेंट काम करना होता है जो हर कोई भूल जाता है फ्रेंड्स। तो देखिए हमें इस बैटर को ना एक ही डायरेक्शन में इस तरह से कंटिन्यूसली चलाते हुए फेंटना है। एक मिनट तक इस प्रोसेस को कीजिए फ्रेंड्स, इससे जो है ना एयर अंदर तक पास हो जाएगी, जिससे हमारा ये बैटर बहुत ही अच्छे से फर्मेंट हो जाएगा। इस टिप को आप याद रखिए फ्रेंड्स, जब भी आप idli batter या डोसा बैटर घर पे बना रहे हो, इसे फेंटते वक्त आप खुद महसूस करेंगे कि ये आटा जो है ना एकदम फ्लफी हो चुका है। तो बस इसके बाद हमें इसे रखना होता है फर्मेंटेशन के लिए, जो प्रोसेस सात से आठ घंटे की होती है फ्रेंड्स। और वैसे भी फर्मेंटेशन की प्रोसेस जो है ना ये वेदर के ऊपर डिपेंड करती है। देखिए अगर आपके पास सर्दियाँ चल रही है तो इसे फर्मेंट होने में टाइम लगेगा, और अगर आपके पास गर्मियाँ चल रही है तो छः से सात घंटे में ही आटा फर्मेंट हो जाता है। बैटर फर्मेंट होना यानी आटे में खमीर उठना। देखिए फ्रेंड्स, इस प्रोसेस को अगर आप प्रॉपरली करते हो तभी आपके idli dosa उत्तप्पा जो भी आप बनाए वो एकदम परफेक्ट बनेगा। अगर आपका आटा अच्छे से फर्मेंट नहीं होगा तो idli dosa जो है ना वो बिगड़ सकते हैं। तो मैंने ना अभी इस तरीके से इसे टॉवल से ढक दिया है, क्योंकि यहाँ पर ना फुल टू सर्दियाँ चल रही है फ्रेंड्स। तो अभी रात के दस बज रहे हैं और सुबह में मैं इसे खोल देती हूँ। ये थोड़ी सी टाइम कंज्यूमिंग प्रोसेस है, बट इसे हमें फॉलो करना होता है। और ये देखिए फ्रेंड्स, सुबह के आठ बजे मैंने इसे खोला तो देखिए ये आटा कितने अच्छे से फर्मेंट हो चुका है, कितना ये साइज़ में फूल चुका है फ्रेंड्स, आप खुद ही देख सकते हैं। जब हमने इसे फर्मेंटेशन के लिए रखा था तो ये कितना था और अभी देखिए ये कितने साइज़ का हो चुका है, यानी ये बैटर अच्छे से फर्मेंट हो चुका है फ्रेंड्स। ये देखिए कितने अच्छे से इसमें एयर पॉकेट्स आए हैं। बिल्कुल भी इन एयर पॉकेट्स को हमें डिस्टर्ब नहीं करना है। जितना बैटर की आवश्यकता होगी ना उतना ही बैटर अलग सा एक बाउल में निकाल करके यूज़ कीजिए, और जो बैटर बचता है उसे आप फ्रिज में स्टोर करके दो से तीन दिन तक आराम से यूज़ कर सकते हैं। तो देखिए मैं मुझे जितना बैटर चाहिए ना उतना बैटर मैंने एक बाउल में अभी निकाल लिया है।
इसके बाद ना इसमें हमें थोड़ा सा नमक ऐड करना है तो आधा चम्मच इतना नमक मैंने डाल दिया है। और इसे फर्स्टली एक बार अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। ये बैटर जो है ना थिक है फ्रेंड्स, इससे आप इडलियाँ अच्छे से बना सकते हैं, बट डोसे के लिए बैटर हमें थोड़ा पतला चाहिए होता है। तो मैंने यहाँ पर आधा कप इतना पानी इसमें डाला फ़र्स्ट स्टेज में। देखिए थोड़ा थोड़ा करके इसमें पानी डालिएगा, एक साथ अगर पानी आप डालेंगे तो बैटर बहुत ज़्यादा पतला हो जाएगा। ये देखिए ये बैटर अच्छे से पतला है, बट और थोड़ा सा पतला बैटर डोसे के लिए मुझे चाहिए, तो मैंने और आधा कप इतना पानी इसमें डाला और इसे अच्छे से मिक्स कर लिया। ये देखिए डोसे के लिए ये बैटर हमें थोड़ा पतला ही चाहिए होता है फ्रेंड्स। और आप पास से एक बार आप इसकी थिकनेस देखिए, ये देखिए एकदम परफेक्ट है। ये चम्मच से ऑटोमेटिक इस तरह से गिरना चाहिए फ्रेंड्स। तो बैटर तो हमारा रेडी है। तो डोसा बनाने के लिए यहाँ पर गैस पे मैंने एक पैन रख दिया है। पैन भी अच्छे से गर्म हो चुका था तो मैंने थोड़ा सा ऑयल ऊपर से स्प्रेड कर लिया। इसके बाद ना इसके ऊपर हमें इस तरीके से हाथ से पानी डालना है और पानी को इंस्टेंटली पोंछ लेना है। तो ये देखिए फ्रेंड, डोसे के लिए पैन हमारा रेडी हो चुका है। इस स्टेप को आप ज़रूर फॉलो करें, बिल्कुल भी डोसा पैन को चिपकेगा नहीं। तो बस चम्मच से ही मैंने डोसे का बैटर ना पैन के ऊपर डाल दिया और इस तरह से अच्छे से इसे फैला लिया। बिल्कुल फिक्र मत करें फ्रेंड्स, स्टेप बाय स्टेप अगर आप मेरे प्रोसेस को फॉलो करेंगे तो आपका भी डोसा पैन को बिल्कुल भी चिपकेगा नहीं और अच्छे से आप इसे फैला सकेंगे। यहाँ पर आप फैलाने के लिए ना कटोरी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। थोड़ी देर के बाद मैंने ना आधा चम्मच इतना तेल ऊपर से डाल दिया है। गैस का फ्लेम मस्ट भी हाई रखिएगा। आप देख सकते हैं यहाँ पर ब्राउन ब्राउन कलर के लाइंस इस डोसे में आ चुके हैं। तो बस अभी हम इसे निकाल लेंगे। डोसे को निकालने में बिल्कुल भी प्रॉब्लम नहीं आएगी फ्रेंड्स, बहुत ही आसानी से डोसा पैन से अलग हो जाएगा। ये देखिए, तो प्लीज़ मेरे तरीके से आप एक बार घर पे डोसे को बना लीजिए और आपको रेसिपी पसंद आए तो लाइक शेयर और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो डोसा बनकर तैयार है। तो बढ़िया सी मूंगफली की चटनी भी बना लेते हैं। तो इसके लिए मैंने यहाँ पर एक मिक्सी के जार में ना पचास ग्राम इतनी रोस्टेड मूंगफली ली है फ्रेंड्स। ये देखिए, इसमें मैं दो हरी मिर्ची को डाल दूंगी, तीखा आप अपने हिसाब से रखें। थोड़ा सा धो करके हरा धनिया डाल देते हैं। स्वादानुसार नमक डालना है तो आधा चम्मच इतना नमक मैंने डाल दिया है। आधा चम्मच इतना साबुत जीरा इसमें डाल देंगे, बहुत ही अच्छा फ्लेवर आएगा। इसी के साथ आधे नींबू का जूस मैं इसमें डालूंगी। आप चाहे तो खटास के लिए यहाँ पर दही का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। दो टेबलस्पून इतना दही आप इसमें डाल सकते हैं। और बस एक कप इतना पानी डाल करके बढ़िया सा हम इसे पीस लेंगे। और ये देखिए फ्रेंड्स, एकदम सिंपल सी मज़ेदार मूंगफली की चटनी बनकर तैयार है। ये देखिए, आप इसे और भी ज़्यादा मज़ेदार बना सकते हैं, जैसे कि आप इसमें तड़का डाल सकते हैं या फिर इसे और ज़्यादा पतला कर सकते हैं। तो देखिए मैंने इस तरह की मूंगफली की चटनी यहाँ पर डोसे के साथ बनाई है फ्रेंड्स। आप चाहे तो aalu ki sabzi भी बना सकते हैं। मैंने aalu ki sabzi की रेसिपी पहले भी शेयर की है फ्रेंड्स, उसका लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। इसके बाद लीजिए जी, बढ़िया सा crispy dosa भी यहाँ पर प्लेट में आ गया।
तो इससे बढ़िया नाश्ता और क्या होगा फ्रेंड्स, बस crispy dosa और इस तरह की मूंगफली की चटनी आप एक बार breakfast में खाकर देखिए, हर दिन यही breakfast खाना पसंद करेंगे। सभी की पसंदीदा recipe है फ्रेंड्स। बहुत ही crispy dosa यहाँ पर बना था, मैं आपको आवाज़ नहीं सुना सकती, बट यकीन मानिए फ्रेंड्स आप भी इसे घर पे ट्राई कीजिए। और आपको मेरी रेसिपीज़, मेरे वीडियोज़ अच्छी लगती हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और सब्सक्राइब के बाजू में जो बेल आइकॉन होता है उसे भी प्रेस करें ताकि मेरे वीडियो की नोटिफिकेशन आपको टाइम पे मिलते रहे। और आज का मेरा डोसा बनाने का तरीका आपको पसंद आया हो तो लाइक करें, अपने दोस्त रिश्तेदारों में शेयर करें। मिलते हैं फ्रेंड्स अगले वीडियो में ऐसे ही मज़ेदार recipe के साथ। धन्यवाद।